Hello everyone, welcome back to my channel. अब चौंतीस हज़ार पाँच सौ चालीस कोटि के शिक्षक नियुक्ति भी जांच के घेरे में। अनुशंसित और नियुक्त शिक्षकों के संख्या में अंतर ने चौंतीस हज़ार पाँच सौ चालीस कोटि के शिक्षक नियुक्ति को भी जांच के घेरे में ला दिया है। 2012 में चौंतीस हज़ार पाँच सौ चालीस कोटि के शिक्षक नियुक्ति हुई थी। इस नियुक्ति में विभाग से अनुशंसित शिक्षकों की संख्या और अब तक पद से हटे या हटाए गए शिक्षकों की संख्या के बाद नियुक्त शिक्षकों की संख्या घपलेबाजी को सामने ला रही है। घपले की आशंका से यह नियुक्ति अब जांच के घेरे में है। हाईकोर्ट में इस नियुक्ति से संबंधित एक मामला चल रहा है। इसमें हाईकोर्ट ने सभी जिलों से नियुक्त और त्याग पत्र देने के साथ अमान्य सर्टिफिकेट पर बहाली के कारण हटाए गए शिक्षकों की रिपोर्ट मांगी थी। रिपोर्ट मांगने के बाद अनुशंसित सूची और नियुक्त शिक्षकों की संख्या में अंतर सामने आया है। सूबे में चौंतीस हज़ार दो सौ छियानवे पद पर अभ्यर्थियों को अनुशंसित किया गया था, लेकिन जिलों से जो रिपोर्ट भेजी गई है उसमें तैंतीस हज़ार दो सौ आठ नियुक्त शिक्षकों की संख्या भेजी गई है और इसके साथ ही त्यागपत्र देने वाले चार सौ बावन शिक्षकों की संख्या भी भेजी गई है। जमुई जिले में अनुशंसित पद से अधिक तो मुजफ्फरपुर समेत अन्य जिलों में कम शिक्षकों का आंकड़ा जो है वो दिखाया गया है। तो अभी भी जांच के घेरे में आ गया है चौंतीस हज़ार पाँच सौ चालीस कोटि के शिक्षकों का मामला। क्या है पूरा मामला, इसको देखते हैं। हाईकोर्ट में 27 फरवरी 2020 को ही जिलों से यह रिपोर्ट मांगी गई थी। प्राथमिक शिक्षा निदेशक ने कहा कि चौंतीस हज़ार पाँच सौ चालीस कोटि के शिक्षकों के पद पर नियुक्ति के लिए अनुशंसित अभ्यर्थियों की कुल संख्या व जिलों की ओर से दी गई रिपोर्ट में नियुक्त अभ्यर्थियों की संख्या में अंतर है। चौंतीस हज़ार पाँच सौ चालीस कोटि के शिक्षक के पद पर नियुक्ति के लिए आयोग की ओर से चौंतीस हज़ार नौ सौ छियानवे अनुशंसित अभ्यर्थियों की जिलावार नियुक्ति के लिए जिला आवंटित किया गया था। निदेशक ने कहा है कि जिलों को अब तक नियुक्ति के लिए अनुशंसित अभ्यर्थियों की कुल संख्या के साथ जिलों की ओर से प्रेषित रिपोर्ट के अनुसार सहायक शिक्षकों के रिक्त पद के विरुद्ध नियुक्त अभ्यर्थियों की संख्या, अनुशंसित और नियुक्त अभ्यर्थियों की संख्या में अंतर के साथ ही त्याग पत्र देने वाले शिक्षकों की संख्या, अमान्य प्रमाण पत्र पर हटाए गए शिक्षकों की संख्या संदेह पैदा कर रही है।